हम खातनी तपिश्च सब्जीयों का सेवन करते हैं मगर उन सब्जीयों की क्या फाइदें हैं ये हम नहीं जानतें जैसे कठल आम तर पर ये हमाना जाता है कि कठल से कोई सवास्थ्ट लाव नहीं होता है मगर ऐसा नहीं है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कटहल में ऐसे कई गूर मौजूद हैं जो कि स्वास्त के लिए लावकारी है कटहल के अंदर कई पॉर्स्टिक तक पाए जाते हैं जैसे विटामिन A, C, थाइमीन, पोटैशियम, कैल्सियम, राइवोफलोवीन, आइरन, नियासीन और जिंकादे कटहल में पाए जाने वाले विटामिन A से स्किन और आँखों को फायदा मिलता है इसे स्किन की क्वालिटी अच्छी होती है और रताउंधी जैसी दिक्कतों को दूर कर आँखों की रोशनी बढ़ाता है कटहल कैशियम और मैगनेशियम का अच्छा सुरूत है जो हट्टिया मजबूत बनाता है और गठिया नहीं होने देता कटहल और कटहल के बीज खाने से यौन शक्ति बढ़ती है कटहल में पाये जाने वाले आइरन, विटामिन, मिनरल्स, कामोटेजना और यौन छमता में वर्धी करते हैं कटहल में विटामिन B6 और पोटेशियम तत्व काफी मादरा में होता है जो हाई बलड प्रेशर से बचाता है और हार्ट अटेक के खत्रे को कम करता है कटहल में विटामिन C, विटामिन E, विटामिन K पाया जाता है जो शरीर की बिमारियों से लड़ने की ताकत बठाता है कटहल में आइरन तत्व होता है जो खून की कमी को दूर करता है थाईराइड रोगी के लिए कठल बहुत फाइदेमंद होता है यह थाईराइड क्लैंड में हार्मोन का स्राव संतुलित करता है कठल खाने से आप कैंसर के खतरे से भी बचे रहते हैं खास कर पीट के कैंसर से इतना ही नहीं या फाइवर से भरपूर होता है जो कब्ज बवासी ठीक करने में लावकारी है अब आपको हमारे वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा कि कठल हमारे सेहत के लिए कितना लावडायक है लिहाजा आप कठल का नियमित रुख से सेवन कर सकते हैं ऐसे ही स्वास्वंदी जानकारी से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर करना न भूलें धन्यवाद